आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ स्पाइसी मसाला कॉर्न चाट की दो दो रेसिपियाँ, जिसे खाकर आज तो मज़ा ही आ जाने वाले है। अभी तक आपने spicy masala corn chaat market में खाया होगा या फिर शादी ब्याह में अक्सर मिलते रहते हैं, लेकिन घर पर बनाना भी इसको बहुत आसान है। और सिंपल से घर की चीज़ों में बहुत ही खट्टे मीठे तीखे कॉर्न चाट खाने में बहुत स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन बनाने में उतने ही आसान होता है। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक दीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। स्पाइसी मसाला कॉर्न चाट बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर कॉर्न लेना होगा। तो मैंने यहाँ पर ताज़ा फ्रेश कॉर्न लिया है। इस, इसकी जगह यदि ताज़ा फ्रेश आपको नहीं मिल रहा तो आप फ्रोज़न कॉर्न का इस्तेमाल भी कर सकते हो। नॉर्मल बिना स्वीट वाला भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, उससे भी यहाँ पर बहुत ही अच्छा चाट बन सकता है मसाला कॉर्न चाट। तो सबसे पहले मैंने तो इसको धो लिया था, उसके बाद हम इसका दाने निकालेंगे। इसके दाने निकालना भी बहुत आसान है, हाथों से ही निकल जाते हैं, ज़्यादा सेफली हाथों से निकलते हैं। मैं तो हाथों से ही निकालती हूँ, आप चाहे तो यहाँ पर चाकू की सहायता से निकाल सकते हो, लेकिन हाथों से ज़्यादा सेफली निकल जाते हैं, फटाफट से निकल जाते हैं। इसके दाने बहुत अच्छे होते हैं, खाने में नॉर्मल भी खाओ तो आप अरे झटपट से ही उबल भी जाते हैं। हमने इसके सारे दाने निकाल लिए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ, करते हैं नेक्स्ट तैयारी। तो गैस कर देते हैं ऑन। मैं ले लेती हूँ यहाँ पर एक बर्तन जिसमें हम यहाँ पर कॉर्न के दाने को जो है उबालने वाले हैं। तो सबसे पहले ले लेते हैं पानी। पानी हम कम ही डालेंगे पहले, जितनी हमारी कॉर्न की मात्रा होगी। थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे, नमक की मात्रा कम ही रखिएगा, बाद में भी हम ऐड कर सकते हैं। तो स्पाइसी मसाला कॉर्न चाट बन रहा है तो थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा मिला लेंगे। अब मुझे यहाँ पर थोड़ा सा पानी कम लगा था तो मैंने और डाल दिया है। अब डाल देते तुरंत ही यहाँ पर है कॉर्न के दाने। गैस का फ्लेम आप मीडियम पे रखिएगा, ज़्यादा हाई फ्लेम पे मत रखिएगा। और इसको पकने दीजिएगा, चार से पाँच मिनट तक पकेंगे तो अच्छे से उबल जाएंगे, तो ये अपने आप जो है हल्के होकर ऊपर आ जाते हैं। आप चाहे तो इनको ना प्रेशर कुकर में एक सीटी लगा सकते हो, अरे झटपट बन के तैयार हो जाते हैं। कुकर में आप इनको डाल रहे हो तो बस एक ही सीटी लगाइएगा। यहाँ पर मैंने तो इसको खुले बर्तन में पकाया था और हमने इसको छन्नी में निकाल लेना है, इसका पानी एक्स्ट्रा जो है निकाल लेते हैं। तो दब भी रहा तो बहुत अच्छे से यहाँ पर कॉर्न पक गए हमारे। पाँच मिनट ही मैंने इनको रखा था कवर करके, अब इसको रख देते हैं। अब करते हैं, चलते हैं गैस की तरफ और करते हैं नेक्स्ट तैयारी। तो यहाँ पर सबसे पहले गैस में लेंगे एक बर्तन, तो मैं यहाँ पर पैन ले रही हूँ। अब फटाफट बनाते हैं कॉर्न। तो कॉर्न बनाने के लिए हमने इसमें पानी हटा लिया था। इस स्टेज पर आप ना गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम पे रख कर दीजिएगा, हाई पे मत रखिएगा। और इसका हमने पानी सेव कर लिया था, आधा कॉर्न हम बचा लेंगे दूसरी चाट बनाने के लिए और आधा कॉर्न हम इसमें डाल देते हैं।
अब कॉर्न डालने के बाद क्या करना है, सबसे पहले आप डाल दीजिएगा यहाँ पर बटर। बटर डालने से ना इसका जो फ्लेवर है बहुत ज़्यादा आ जाता है, इसमें शाइनिंग भी आ जाती है कॉर्न में। तो सभी जगह पड़ता है, मार्केट हो या फिर घर पर हो, बटर आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा। इस कॉर्न के चाट का इस्तेमाल आप कभी भी कर सकते हो, इसका मज़ा कभी भी ले सकते हो, सर्दी क्या गर्मी सभी जगह मिलते हैं। आजकल तो स्वीट कॉर्न हर मौसम में मिलता है। बस हमने इसको इतना ही भूनना है कि जब तक यहाँ पर बटर पिघल ना जाए, बस इतना ही भूनना है, ज़्यादा हमने इसको ब्राउन नहीं करना है। और हल्का सा भूनिएगा लो टू मीडियम फ्लेम पे। और यहाँ पर आप तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कीजिएगा कॉर्न में, हो सकता है तो बटर ही इस्तेमाल कीजिएगा। कॉर्न तो हमारा बन गया। अब क्या करते हैं, फटाफट बनाते हैं इसकी चाट। चाट बनाने के लिए कोई सा भी बर्तन ले सकते हो, मैं यहाँ पर कांच का बर्तन ले रही हूँ। मैंने तो यहाँ पर ताज़े और फ्रेश कॉर्न का इस्तेमाल किया था, घर पे ही उबाला था। यदि आपके पास यहाँ पर फ्रोज़न वाले कॉर्न के दाने हैं तो उसको थोड़ा सा आप गुनगुने पानी में रख दीजिएगा और इसमें झंझट भी नहीं होता, आपको यहाँ पर उबालना भी नहीं पड़ेगा, आसान हो जाएगा आपका काम। तो फटाफट से उसको थोड़ा सा गुनगुने पानी में ज़रूर सेट कीजिएगा, मार्केट का रहता है ना। अब क्या करेंगे, इसको स्पाइसी या चटपटा बनाने के लिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करी है, तीखी कम होती, कलर बहुत अच्छा देती है। और यदि आपको ज़्यादा चटपटा तीखा चाहिए तो आप दूसरी वाली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हो। और चटपटा तीखा बनाने के लिए यहाँ पर काली मिर्च कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे आधी चम्मच के बराबर। मिर्च आप यहाँ पर ताज़ी और फ्रेश भी यहाँ पर कूट के डाल सकते हो। मैंने चाट मसाला लिया है आधी चम्मच के बराबर, आप चाहे तो अमचूर भी ले सकते हो। और आधा यहाँ पर नींबू भी हम निचोड़ के इसमें डाल देते हैं। तो चटपटा तीखा खट्टा मीठा यहाँ पर कॉर्न के दाने बहुत ही लग, अच्छे लगते हैं खाने में। थोड़ा सा नमक भी ऐड करेंगे। और यदि आपके पास सॉल्टेड वाला बटर था तो नमक थोड़ा कम ही डाल लीजिएगा। टेस्ट करने के बाद आप डाल सकते हो। अच्छे से इसको मिला लेंगे ताकि मसाले जो है ना कॉर्न में अच्छे से लग जाए। ये स्वीट कॉर्न है ना तो इसमें स्वीटनेस ऑलरेडी रहती है, तो हमने इसमें नींबू ऐड कर दिया है चटपटा तीखा बनाने के लिए। इसमें हमने मिर्च डाली है, जितना भी स्पाइस हो सकता है उतना आप ऐड कर सकते हो, जितना कम खाते हो उतना कम ही रखिएगा। लाल मिर्च की मात्रा आप कम भी कर सकते हो। अब फटाफट डाल देते हैं इसको। तो एक कॉर्न चाट हमारा यहाँ पर बन के तैयार हो गया है, मसाला कॉर्न चाट। अब बनाते हैं फटाफट से दूसरा मसाला कॉर्न चाट भी, इसको रख देते हैं। अब दूसरा कॉर्न चाट बनाने की फटाफट से कर लेते हैं तैयारी। तो इसको बनाने के लिए भी सिंपल से वही मैंने एक बाउल लिया है और जो हमने कॉर्न बचाए थे ना दो भाग में कर लिया था। आधा कॉर्न का हमने चाट बना लिया, आधा कॉर्न हमने ये चाट बनाने के लिए लिए हैं। तो इसमें हम वेजिटेबल ऐड करेंगे। आधा मैंने प्याज कट कर रखा था बारीक सा, और जितना आप पसंद करते हो उतना वेजिटेबल ऐड करिएगा। शिमला मिर्च ली मैंने दो चम्मच के बराबर, सेम उतनी यहाँ पर बारीक सी कट कर ली थी हरी वाली। और यहाँ पर मैंने आधा टमाटर भी लिया, इसका अंदर का पल्प हमने हटा लिया था। नमक ऐड करेंगे हमने जितने भी वेजिटेबल डाले हैं ना, ये तो बहुत ही क्रंची होती है। कॉर्न के दाने हमारे ऑलरेडी यहाँ पर उबले हुए हैं। तो सेम तरीके से इस चाट को भी बनाएंगे। कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे और यहाँ पर हम लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल नहीं करेंगे। चाट मसाला ऐड कर दीजिएगा ज़रूर से। और यदि आपके पास चाट मसाला नहीं है तो कोई बात नहीं, स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पर ऐड करेंगे एक मैंने यहाँ पर मैं बारीक से कट कर ली थी हरी मिर्च, इसको भी डाल देते हैं। लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करेंगे। थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर धनिया की पत्ती कुछ ऐड कर देंगे। अब डाल देते हैं जो हमने आधा नींबू बचा लिया था, इसमें इसको निचोड़ लेते हैं। और स्वीट कॉर्न ऑलरेडी यहाँ पर स्वीट होते हैं तो इसमें चीनी का इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यदि आप दूसरे कॉर्न से बना रहे हो तो यहाँ पर थोड़ी सी चीनी बुरुक दीजिएगा, इससे थोड़ा सा खट्टा मीठा तीखापन आता है तो बहुत ही अच्छा बनता है चाट। अब चाट को हम अच्छे से मिक्सअप कर देंगे। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ और ऐड करूँगी जिससे ना इस कॉर्न चाट का जो स्वाद है बहुत लाजवाब बन जाएगा, बहुत ही बेहतरीन स्वाद आएगा इसमें। आजकल आ रहे हैं ताज़े और फ्रेश आम और फर्स्ट सीजन है ये आम का, तो डाल देते हैं आम। आम मैंने थोड़ा सा यहाँ पर कट करके डाला है, पका हुआ आम है। इसको भी डालोगे तो खट्टा मीठा भी है ये। इसको भी आप ऐड करना चाहते हो ज़रूर से कीजिएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद लगता है यहाँ पर। तो इस चाट को आप सर्दी हो क्या गर्मी हो कभी भी बना सकते हो। और फिर से यहाँ पर मिक्सअप कर लेंगे अच्छे से। वेजिटेबल हमने ऐड करी है, वेजिटेबल अपने अकॉर्डिंग आप कम और ज़्यादा और भी ऐड कर सकते हो। तो सारी चाट यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन बन के तैयार हो गई है। तो देखिए अब कर देते हैं, फटाफट से डाल देते हैं कॉर्न चाट को भी। और छोटे क्या बड़े सभी खा सकते हैं इसको। और सर्दी क्या गर्मी कभी भी इसको बना सकते हो। आजकल कॉर्न हर सीज़न में आ रही है, स्वीट कॉर्न खास करके। तो देखिए दोनों चाट हमारी फटाफट बन के तैयार हो गई है। और स्पाइसी आपको जितना लगता है उतना आप इसमें कम और ज़्यादा कर सकते हो। तो मेरी तो दोनों कॉर्न चाट यहाँ पर बन के तैयार हो गई है। आप कब बना रहे हो? आशा करती हूँ आज की रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। और यदि रेसिपी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.